हेलो एवरीवन, जैसा कि आपको अपनी स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा है, हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। हम इसे रो वाइज देखते हैं। जो हमारे पास फर्स्ट रो यहाँ पे है, फर्स्ट रो में हमारे पास क्या है, माइनस वन वन टू, और हमारे पास सेकंड रो में हमारे पास है जीरो फाइव फाइव, और थर्ड रो में हमारे पास क्या है सेवन नाइन, और हमें यहाँ पे बताना है कि यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूं। अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल देते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जैसे कि आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, इसमें हमारे पास माइनस वन वन टू, अगर हम माइनस वन प्लस वन करें तो हमारे पास इक्वल किसके हुआ, जीरो के, पर हमारे पास इक्वल किसके है, टू के, यानी किस तरह से भी ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप कर सकते हैं, जैसे कि आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रहा है, आपको क्या करना है, टू और हमें प्लस क्या करना है इसमें माइनस वन। अगर आप टू माइनस प्लस माइनस वन करोगे तो इक्वल होता है हमारे पास वन के इक्वल होता है, यानी कि जो हमारे पास कॉलम थर्ड है उससे क्या करना है, हमें कॉलम वन को प्लस करना है, तो हमारे पास इक्वल किसके होगा, वन के इक्वल होगा। उसी तरह हमें क्या करना है, फाइव प्लस जीरो जो इक्वल होता है हमारे पास फाइव के। उसी तरह आपको देखना है कि यहाँ पे हमारे पास कौन सा नंबर आएगा जो इक्वल होगा हमारे पास नाइन के। अगर यहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क्स की जगह टू लिखें तो हमारे पास टू प्लस सेवन इक्वल होता है हमारे पास नाइन के, यानी कि हमारे पास जहाँ पे आपको क्वेश्चन मार्क्स दिख रहा है वहां पे क्या आएगा हमारे पास, वहां पे टू आएगा। इस क्वेश्चन में सिंपली क्या था हमारे पास, थर्ड कॉलम को प्लस करना था फर्स्ट कॉलम से और हमारा आंसर निकल रहा था। इस तरह से आप इस तरह की पजल को इजी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपने पहले ही अपना आंसर निकाल दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं।